आप सभी लोगों को बहुत बहुत नमस्कार है। आज मैं आप लोगों के बीच में गांधी जी के विषय में कुछ बताना चाहता हूं। गांधी जी जब साउथ अफ्रीका प्रवास पर हैं और गांधी जी अठारह सौ तिरानवे से 1914 तक अफ्रीका में रहे और साउथ अफ्रीका में वहाँ पर ब्रिटिश सरकार का कहीं ना कहीं नियंत्रण है, कब्जा है और ब्रिटिश सरकार वहाँ पर भी वहाँ के लोगों के खिलाफ, वहाँ के भारतीय लोगों के खिलाफ बहुत ज़्यादा भेदभाव की नीति चल रही है। तो गांधी जी वहाँ पर भी सत्याग्रह का प्रयोग जो पहला गांधी का है वो वहीं साउथ अफ्रीका की धरती पर है और बड़े पैमाने पर गांधी जी के साथ लोग जुड़ने लगे, सत्याग्रही जुड़ने लगे। वहीं पर गांधी जी ने दो आश्रम स्थापित किए हैं। उसमें मैं आज एक आश्रम की बात करता हूं जिसका नाम था टॉलस्टॉय फार्म। और ये टॉलस्टॉय फार्म गांधी जी अपने साउथ अफ्रीका प्रवास के दौरान 1910 में जोहान्सबर्ग में स्थापित करते हैं, जिससे सत्याग्रहियों को वहां पर रखा जा सके, सत्याग्रहियों के पुनर्वास की व्यवस्था हो सके और इस सत्याग्रह के मूवमेंट को तेजी से चलाया जा सके। और ये टॉलस्टॉय फार्म को बनाने में मैं कह सकता हूं कि जर्मन शिल्पकार एक थे जो गांधी जी के परम मित्र थे, जिनका नाम कॉलिन बाख है। उन कॉलिन बाख ने बहुत ज़्यादा मदद की। यानी हम कह सकते हैं कि हरमन कॉलिन बाख की मदद से गांधी जी ने टॉलस्टॉय फार्म की स्थापना की। वहां पर 75 से 80 सत्याग्रहियों के परिवार रहा करते थे और हम ये कह सकते हैं कि साउथ अफ्रीका में गांधी जी के सत्याग्रह का यह एक बहुत बड़ा केंद्र था। और ये भी आप थोड़ा सोचेंगे कि टॉलस्टॉय नाम क्यों इसका रखा गया, क्योंकि गांधी जी रशियन फिलोसफर, रूस के एक दार्शनिक हुए टॉलस्टॉय, उनसे बड़े प्रभावित थे। और टॉलस्टॉय की एक किताब गांधी जी ने जब पढ़ा और उस किताब का नाम था the kingdom of God is within you, यानी the kingdom of God is within you, जब उस किताब को पढ़ते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए और रूसी फिलोसफर कहीं ना कहीं टॉलस्टॉय के नाम पर इस आश्रम का नाम टॉलस्टॉय आश्रम रखा है। और फिर मैं कहना चाहता हूं, यह साउथ अफ्रीका में गांधी के सत्याग्रह का एक बहुत बड़ा सेंटर था। तो मैं इस प्रकार की जानकारियां आप लोगों के बीच में लाता रहूंगा। आप लोग जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।